Hello students, अपना जोग्राफिका फर्स चैप्टर, Water Resources खतम हो चुका है, अब हम जोग्राफिका नेक्स चैप्टर, Agriculture in India स्टार्ट करेंगे, तो आज सबसे पहले हम देखें, Meaning of Agriculture, Agriculture जो है, वो दो वर्ड से मिलकर बना है, Agri plus Culture, Agri means होता है Land और Culture means होता है Cultivation, तो इसका Meaning होगा Land Cultivation यानि जमीन पे क्रशी करना, खेती करना, तो Agriculture means खेती या फिर क्रशी, इसके Introduction में हम देखें, India is an agricultural country, भारत एक क्रशी प्रधान देश है, सबसे ज्यादा जो जनसंख्या है, यहाँ क्रशी में ही लगी हुई है, It is a primary activity, यह जो agriculture है, यह primary activity है, primary activity का means होता है, वो activity जो हमें food और उध्योगों के लिए कच्चा माल प्रधान करती है, वो activity, primary activity कहलाती है, primary activity के अंदर हम बात करें, जैसे mining है, forestry है, यह सब primary activity के अंदर ही आते हैं, It is backbone of economy, यह economy जो हमारी earth वेश्था है, उसकी read की हड़ी है, देखें कैसे, 17.4% contribution in GDP, जो हमारा GDP है, gross domestic product, जो हमारा सकल घरेलू उतपाद है, उसके अंदर जो agriculture है, उसका contribution 17.4% है, Next, 54.6%, लगबग 54.6%, जो total population है हमारे देश की, वो agriculture और उसकी जो allied activities हैं, उनके उपर dependent है, अपने जीवन यापन के लिए, allied activities की हम बात करें, वो activities जो agriculture के साथ farmers करते हैं, जैसे animal husbandry है, इसके अलावा poultry है, इसके अलावा plantation farming है, या फिर garden farming है, ये सारी चीजें allied activities के अंदर आती है, main source of employment for rural people, इसके अलावा इसका जो सबसे बड़ा महत्व है, वो ये है, कि गाओं के लोगों के लिए, रोजगार का सबसे बड़ा साधन है ये, अब देखें, जो crops हैं, उन crops को भी हम two types में divide कर सकते हैं, इसमें सबसे पहले देखें, crops basis on seasons, रित्वों के आधार पर, फसलों का जो निधारन है वो, और crops basis on uses, यानि, उपभोग के आधार पर, उपयोग के आधार पर, जो crops divided हैं, ये two types हैं, इनमें, crops basis on seasons में देखें आप, खरीव crops, रभी crops, एंड जायद crops, तीन types की, three types की crops हैं, seasons के according, और consumption, उपभोग या फिर उपयोग की बात करें, तो उसके आधार पर, इनको four types में बाटा गया है, food crops, cash या फिर इसको हम commercial crops कहते हैं, plantation crops, garden crops, food crops, यानि वो crops जो हमें खाने के लिए unprovide करवाती हैं, cash, commercial crops, जिनका उत्पादन, market में बेचने के लिए, या फिर जो उध्योगों के लिए कच्चे माल का, काम करती हैं, plantation crops, जैसे tea है, coffee है, spices है, उनको हम plantation crops कहते हैं, और garden crops होते हैं, fruits और vegetables, यानि horticulture, वो garden crops में आते हैं, सबसे पहले हम, discuss करेंगे, crops basis on seasons, रितुओं के आधार पर जो crops हैं, और मैं सबसे पहले देखें आप, खरीफ crops, जिनको हम monsoon crops के नाम से भी, monsoonी फसलों के नाम से भी जानते हैं, these are sowen in June, July and harvested in October, November, ये फसलें जून, जुलाई में बोई जाती हैं, और October, November में इनको काटा जाता है, depends upon rainfall, ये जो फसले हैं, मुख्य तया, rainfall पर डिपेंडेंट होती हैं, बारिश के पानी पर डिपेंडेंट ये फसले, मुख्य तया होती हैं, एक्जाम्पल्स में देखें इनके, राइस, मेज, मिलेट, ग्राउन नाट, मूंग, उडद, शूगर कैन, चावल, मक्का, बाजरा, मूंग, फली, इसके अलावा जो दाले हैं, मूंग है, उडद है, और इसके अलावा जो शूगर कैन है, गन्ना, और भी बहुत सारी फसल हैं, जो खरीब क्रॉप में शामल है, ये बें जो क्रॉप्स है, वो है, रभी क्रॉप्स की हम बात करें, इस क्रॉपस सावन उक्टूबर, नौंवेंबर, एंड हर वेस्ट़ इन मार्च, अप्रेल, ये जो फसले हैं, ये ऑक्रॉबर नौंवेंबर में बोई जाती हैं, औ और इनको मार्च अप्रेल में काटा जाता है निकाला जाता है इन फसलों के लिए जर्मिनेशन जब बीच बहर आता है जर्मिनेशन होता है सीट का उस समय वार्म क्लाइमेट यानि गर्म जलवायू चाहिए और जब इसकी ग्रोथ होती है उस समय जो मौसम है वो ठंडा होना चाहिए मुख्य तया यह जो फसले हैं यह सिंचाई द्वारा उत्पा देते की जाती है इसके एक्जामपल्स देखें हम वीट ग्राम बैरली मस्टर सीसेम पी जो आपके गेहूं है चना है जो सरसों तिल मतर इसके अलावा जो राइस है राइस दोनों फसलों में यानि दो क्रॉप सीजन्स में उगाई जाती है नेक्स देखें जायत क्रॉप्स यह जो फसले हैं यह रभी और खरीफ जो क्रॉप सीजन्स है उनके बीच के समय में इनको उगाया जाता है सोवन इन मार्च एंड हर्वेस्टेड इन जून मार्च में इनको बोया जाता है और जून में इनको हर्वेस्ट किया जाता है निकाला जाता है या फिर काटा जाता है between ruby and kharief crops ruby اور kharief फसलों के बीच का जो सीजन है वो जायद सीजन के नाम से जाना जाता है these are early maturing crops ये जो crops हैं ये बहुत जल्दी mature हो जाती है बहुत जल्दी तयार हो जाती है इसके examels में हम देखें तो mostly जो आपके vegetables हैं वो इसके अंदर आते हैं और scale of fruits जैसे water melon है, musk melon है ये इसके examels में शामिल है water melon, cucumber, musk melon and vegetables तो ये सारी की सारे जो हैं ये जायद crops में शामिल है अगला जो class होगा उसके अंदर हम crops basis on uses पे बात करेंगे Thanks अब्सीचव सारे जो शामिल है